हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ इंटरडे टिप्स एंड रिकमेंडेशन के साथ दोस्तों आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों डेली बेसिस के तरह आज भी दो बेहतरीन स्टॉक लेकर आया हूं जो इंटरडे मार्केट में कल की डेट में आपको जोरदार परफॉर्मेंस देने वाले हैं। ये दोनों ही स्टॉक तो स्टॉक प्रॉपर टेक्निकल एनालिसिस के रूप में अपडेट किए जा रहे हैं, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए एक नॉलेजेबल और एक एजुकेशन पर्पज से होने वाला है। और आज अगर हम मार्केट को देखें तो मार्केट आज काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल देखने को मिला और मार्केट क्लोज हुआ सत्रह हज़ार छः सौ पचास पे। उनतीस स्टॉक ऐसे थे जो पॉजिटिव थे, इक्कीस स्टॉक हमें नेगेटिव देखने को मिले, जिसमें से आप टॉप गेनर की लिस्ट और साथ में टॉप लूजर की लिस्ट भी देखकर चल सकते हो। तो इन्हीं में से दो बेहतरीन स्टॉक है दोस्तों जो हमें कल की डेट में जोरदार परफॉर्मेंस देने वाले हैं। तो जो हमारा फर्स्ट स्टॉक है उसको आप देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों हमारा जो फर्स्ट स्टॉक है उसका नाम है एस सी सी। एस सी सी की अगर मैं बात करता हूँ, करीबन पौने दो परसेंट की तेजी के साथ स्टॉक उन्नीस सौ तेरह रुपये पैंतालीस पैसे पर क्लोज हुआ। प्रीवियस क्लोज था अठारह सौ अस्सी रुपये के आसपास। ओपन होता है गैप अप उन्नीस सौ बीस, हाई लगाता है दो हज़ार सड़सठ रुपये सत्तर पैसे और लो लगाता है अठारह सौ रुपये के आसपास। काफ़ी ज़्यादा परफॉर्मेंस स्टॉक में हमें देखने को मिला। वॉल्यूम की मैं बात करता हूं तो उनचालीस लाख तैंतीस हज़ार छः सौ पचासी क्वान्टिटी का वॉल्यूम हमें देखने को मिला। अब इसके टेक्निकल चार्ट पे चलते हैं, क्या मोमेंटम मिलता है दोस्तों कल के लिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों एस सी सी का चार्ट ओपन किया और पंद्रह मिनट का कैंडल चार्ट लगाया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं एस सी सी ने क्या किया, कल की डेट में भी यहाँ पर सपोर्ट लिया था, आज की डेट में भी यहाँ पर सपोर्ट लिया। कल की डेट मतलब आज यहाँ पर रिजेक्शन बनाया सबसे पहले दो बार, और सबसे ज़्यादा जो समय बिताया है वो उन्नीस सौ रुपये के लेवल पे बिताया है। ठीक है, आप देख सकते हैं कल भी काफ़ी ज़्यादा समय बिताया, आज यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर वो क्लोज हुआ, और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। ठीक है, तो एक बढ़िया तरीके से अगर आप लोगों को मोमेंटम मिलना ना तो स्टॉक को उन्नीस सौ के ऊपर ही रखना होगा। उन्नीस सौ के ऊपर अगर स्टॉक रहता है तो आराम से वो दो हज़ार के ऊपर भी निकल सकता है। अब यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दोस्तों एक कंसोलिडेटेड एरिया बना हुआ था, बहुत लंबे समय से बना हुआ था। ये देखिए बहुत लंबे समय से कंसोलिडेटेड एरिया देखिए चौबीस सौ से तेईस सौ वाला, ठीक है, चौबीस सौ से तेईस सौ वाला कंसोलिडेटेड एरिया बना हुआ था। या तो बड़ा ब्रेकआउट मिलता या बड़ा ब्रेकडाउन मिलता। अब है कंपनी एस सी सी, ठीक है, किसकी है, अदानी ग्रुप की है। न्यूज़ क्या आया अदानी ग्रुप के रिलेटेड नेगेटिव, जिसके कारण बड़ा सा ब्रेकडाउन मिला, सीधा गिरा दोस्तों तेईस सौ रुपये से तो अटक गया अठारह सौ रुपये पर आके। अब दो दिन से वहीं पर मोमेंटम बिता रहा, जाना था बेसिकली ऊपर लेकिन आ गए वो नीचे। तो अब ऊपर जाने की तो फुल टू कोशिश की जा रही है, आप यहाँ पर देख सकते हैं फुल टू एकदम। तो आराम से अगर वो कल की डेट में भी उन्नीस सौ के ऊपर रहता ना तो दो हज़ार के ऊपर भी वो कल की डेट में जा सकता है। आज भी वो इस प्रकार से ही मोमेंटम कर पाया था। तो हम बढ़िया से इसको बाय करके चलेंगे, क्या है लेवल वो आप लोगों को अपडेट कर देता हूँ।
तो प्रॉपर तरीके से दोस्तों लेवल्स को नोट करिएगा। कल की डेट में दोस्तों अगर ये स्टॉक हमें मिलता है उन्नीस सौ तीस रुपये पर, तो यहाँ से बढ़िया तरीके से बाय करेंगे, उन्नीस सौ पचास रुपये का टारगेट लगाएंगे। ये टारगेट होगा दोस्तों हमारा बीस पॉइंट का, जो इजीली वे में अचीव हो जाएगा। ठीक है, अब एक और पॉइंट अपडेट करना चाहूँगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, ये है हमारा Profit Guru F and O call का Telegram channel, जहाँ पर डेली बेसिस पे हम आप लोगों को इस प्रकार से ऑप्शन के कॉल देते हैं, कभी निफ्टी के, कभी बैंक निफ्टी के, कभी स्टॉक ऑप्शन के। अंत अदानी इंटरप्राइज का दोस्तों छत्तीस सौ पचास का कॉल बाय करवाया सैंतालीस रुपये पे और पचास का टारगेट दिया था। ये जो तीन पॉइंट का टारगेट है इजी वे में दोस्तों अचीव हुआ, क्योंकि दो सौ का लॉट था और आराम से छः सौ का प्रॉफिट निकला, बहुत ईजीली वे में निकला। ठीक है, उसके साथ ही आप यहाँ पर देख ही सकते हैं और डेली बेसिस पे दोस्तों बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर आप लोगों को अपडेट की जाती है। तो आराम से दोस्तों आप हमारे इस Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। आप जैसे ही ये Telegram channel को ज्वाइन करोगे, ठीक है, आप लोगों को दोस्तों यहाँ पर नॉलेज, एजुकेशन और प्रॉफिट मिलना चालू हो जाएगा, क्योंकि हमारी जो रिसर्च टीम है वो पल पल का मार्केट का अपडेट भी यहाँ पर प्रोवाइड करती है प्रॉपर स्क्रीनशॉट के साथ। निफ्टी का भी दोस्तों अपडेट यहाँ पर प्रोवाइड करती है, बैंक निफ्टी का भी इस प्रकार से लेवल भी देती है। लेवल में दोस्तों कहीं पर प्रॉफिट को आराम से बुक करना है वहाँ पर भी करवाती है, टारगेट तक होल्ड करना है होल्ड भी करवाती है। इतना सारा नॉलेज दोस्तों आप लोगों को फ्री में मिल रहा है हमारे इस Telegram channel में। तो फटाफट से दोस्तों इस Telegram channel को ज्वाइन करें, बिल्कुल भी देरी ना करें। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हाँ दोस्तों, एस ई सी के अगर हम एस एल की बात करें तो लगभग उन्नीस सौ बीस रुपये का एस एल लेके चलेंगे, जो होगा दस पॉइंट का। ठीक है, इस हिसाब से हम पोजीशन बनाने वाले एस ई सी में। अब चलते हैं सेकंड स्टॉक के ऊपर। तो दोस्तों हमारा जो सेकंड स्टॉक है उसका नाम है persistent system limited. Persistent system की अगर मैं बात करता हूँ, आधे परसेंट की गिरावट के, आधी परसेंट की तेजी के साथ स्टॉक छियालीस सौ पाँच रुपये पर क्लोज हुआ। प्रीवियस क्लोज था पैंतालीस सौ छिहत्तर रुपये पंचानवे पैसे, ओपन होता है पैंतालीस सौ नब्बे, हाई लगाता है छियालीस सौ तिरसठ रुपये नब्बे पैसे और लो लगाता है पैंतालीस सौ तैंतालीस रुपये के आसपास। उसके साथ ही वॉल्यूम की अगर मैं बात करता हूँ, तीन लाख क्वांटिटी का हमें यहाँ पर वॉल्यूम भी देखने को मिला, बहुत ही जोरदार ये वॉल्यूम हमें देखने को मिला। अब इसके टेक्निकल चार्ट पे चलते हैं, क्या मोमेंटम मिलता है कल के लिए ये देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, परसिस्टेंट सिस्टम का हमने चार्ट ओपन किया है, पंद्रह मिनट का कैंडल चार्ट लगाया है। अब देखिए परसिस्टेंट सिस्टम की अगर मैं बात करता हूँ, ये पैंतालीस सौ रुपये का लेवल है, ये सैंतालीस सौ रुपये का लेवल है। ये दो सौ पॉइंट का जो लेवल है ना दोस्तों, स्टॉक देखिए कहाँ से कहाँ तक ट्रेडिंग कर रहा है। ठीक है, और एक मिड में भी छियालीस सौ रुपये का लेवल है, जहाँ पर स्टॉक ने काफ़ी ज़्यादा समय बताया।
मतलब ये मान के चलिए यहाँ पर रहेगा स्टॉक तो अच्छी बात है, यहाँ पर निकलेगा तो और अच्छी बात है, यहाँ पर रहेगा तो अच्छी बात नहीं है, यहाँ से और नीचे जाएगा तो अच्छी बात नहीं है, ठीक है। तो स्टॉक यहीं पर देखिए कंसोलिडेट करा है, मार्केट गिरा है, ठीक है। मार्केट कब कब गिरा? मार्केट गिरा 25 तारीख को और 27 तारीख को। 25 तारीख का परफॉर्मेंस देखिए, ऊपर गया, नीचे आया और यहाँ जाके क्लोज हुआ। 26 को गैप था, 27 को गैप अप ओपनिंग लिया और ऊपर गया, फिर नीचे आके यहाँ पर आके फिर क्लोज हुआ। मतलब मार्केट के गिरने का स्टॉक में कोई असर नहीं, क्योंकि स्टॉक का जो परफॉर्मेंस है वो खुद ब खुद कॉन्फिडेंस बढ़ा देखने को मिल रहा है। क्योंकि आप देख सकते हैं कि स्टॉक में नीचे से चार हज़ार रुपये के लेवल से बहुत बढ़िया रैली आई है और ये रैली दोस्तों हमें कंटिन्यू देखने को आगे भी मिल सकती है, क्योंकि अब मार्केट आप ध्यान से देखिए स्टेबल होने लगा है। मार्केट अभी भी हज़ार नौ सौ पॉइंट गिरा हुआ था, रिकवर करके दोस्तों, मतलब बैंक निफ्टी हज़ार नौ सौ पॉइंट गिरा हुआ था, रिकवर करके दोस्तों कहाँ पर क्लोज हुआ। मार्केट भी गिरा हुआ था दोस्तों सौ डेढ़ सौ पॉइंट, रिकवर करके दोस्तों प्लस में क्लोज हुआ। तो आराम से मोमेंटम दोस्तों हमें परसिस्टेंट सिस्टम भी अपसाइड का एक दिखा सकता है। अगर इसका मैं डेली कैंडल लगाऊं तो ये देखिए, इसका डेली कैंडल अगर मैं लगाता हूँ तो डेली कैंडल पे भी क्या दिख रहा है, ये देखिए डेली कैंडल पे भी आपको यही दिखेगा कि किस टाइप से स्टॉक ने यहाँ से ब्रेकआउट लिया चार हज़ार के लेवल से, ब्रेकआउट के बाद यहाँ पर कुछ समय बिताया और अब ये देखिए लगभग तीन से चार दिन से स्टॉक परसिस्टेंट सिस्टम जो है ना यहीं पर समय बिता रहा है, तो आराम से यहाँ से भाग सकता है। वो इस टाइप से आगे भी भागने को तैयार है, क्योंकि यहाँ पर भी समय बिताया, फिर भागा, फिर यहाँ पर समय बिता के फिर यहाँ पर भागेगा। तो हम आराम से स्टॉक को बाय करके चलेंगे। क्या है लेवल वो आपको अपडेट कर देता हूँ। तो दोस्तों प्रॉपर तरीके से लेवल्स को नोट करिएगा। कल की डेट में, कल की डेट में अगर परसिस्टेंट का स्टॉक अगर हमें छियालीस सौ बीस रुपये पर मिलेगा तो यहाँ से बाय करेंगे। टारगेट की अगर मैं बात करता हूँ छियालीस सौ पचास कर लेंगे तीस पॉइंट का, और एस एल की अगर मैं बात करता हूँ तो छियालीस सौ पाँच रुपये का एस एल लेके चलेंगे, ठीक है। इस हिसाब से हम बढ़िया से पोजीशन बनाने वाले हैं और बढ़िया से दोस्तों यहाँ पर हम प्रॉफिट भी बुक करने वाले हैं। तो ये दो बेहतरीन स्टॉक है, परसिस्टेंट सिस्टम का और एस का, जिसमें हमने हमारा टेक्निकल एनालिसिस, हमारे जो लेवल्स है हमने आपको प्रोवाइड कर दिए। आप भी अपने जो इंट्राडे के लेवल्स है, जो रिसर्च है वो आप करिए, बढ़िया तरीके से अपना भी नॉलेज इंक्रीज़ करिए। और एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट बताना चाहूँगा, कभी-कभी क्या होता है दोस्तों कि 25 पैसे से 50 पैसे से 1 रुपये से 2 रुपये से जो हमारा टारगेट है ना वो मिस हो जाता है। टारगेट मिस होने के कारण स्टॉक नीचे कॉस्ट पर आ जाता है या कॉस्ट के नीचे जाके एसएल भी ट्रिगर कर देता है, तो हमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो इससे अच्छा ये कि पोजीशन बनाने के बाद, ठीक है, और टारगेट से पहले आपको अगर 5 पॉइंट का प्रॉफिट दिख रहा है, 10 पॉइंट का दिख रहा है, 15 पॉइंट का दिख रहा है, 20 पॉइंट का दिख रहा है, जो भी आपको दिख रहा है वो आप बढ़िया तरीके से बुक कर लीजिए, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। इस ट्रिक को अगर यूज़ करोगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। तो आप फटाफट से हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि और भी इसी प्रकार के बेहतरीन वीडियो हम आप लोगों तक लाने वाले हैं। तो thank you दोस्तों।